कि हलो बच्चो केसे हैं आप सब आयूप के आप सब बहुत बढ़िया है आज हम करने वाले हैं लेसान नमबर 12 एड़ ग्रिड अभ्यास पुष्टिका का पीज नमबर 72 से इससे पहले का मैंने सब्सक्राइब को बता दिया है अगर आपने नहीं दिखा जहूर देखें डिस्क्रिप्शन में लिंक दी के लिए या पर अब डायट प्ले लिश्ट बजाएंगे तो आपको मिल जाएगा हिंदी का भी कंप्लिट शॉलिशन मैंने बता दिया है तो अच्छो पार्ट का नाम है नो मूर वाउट ठीक है उनके बारे में अधिक जानना ठीक है तो किन के बारे में तो इसमें जो है ट्राइवल के बारे में मत ब्रदिश में जन जाती हैं उनके बारे में तो वेरी शॉर्ट में आपको दिया गया है एड़ सफिक्स एल वाई इनिली देखिए सफिक्स मत के द्वारा मनाई जाते हैं तो बच्चों पैमा फट्ट्या कौन थे तो पैमा फट्ट्या इस दा वील आर्टेस्ट कौन थे वीलो के कलाकार ठीक है वील जन्जाती के वाट डू यू नू अबाउट गुड़नी बुधनी एंड चीना तो दीज आर दा कलरफुल वॉल पैंटिंग ऑफ गॉंड तो गॉंड जन्जाती की रंग बेरंगी दीवालो पर चत्रकारी को ही इनका नाम दिया गया है ठीक है अगला है चैंज दा फॉल्विंग सेंटेंस इंटू पैसे बॉइस तो पहल अगला क्या दिया गया है माई मदर कुक्स फूड ठीक है तो इसको लिखेंगे फूड वास कुक्ट वाई मदर ओके अगला है मैंसन दा नेम आप ट्राइफ डैट लिव इन मद्दबिदिस में कौन कों से ट्राइब रहती है गॉंड कोरकू वेगा वारिया और वील ठीक है अगला है राइड दा सॉर्ट नूट ओन वील हाउस मतला वीलो के घर पर एक सॉर्ट नूट लिखना है तो देखी वाद चौप इसको इस तरह से लिख सकते हैं धिर होंड लिव इन इन शनस तॉांट वेव विव एर वाल और दा कोट उद देख एंब खिर्व चॉर्ट एंप नूटिया लिख टिर चॉर्ट्टित देर कॉर्ट्वर्टर्ण और टेर मत्रियल अ क्तूर्ण स्वल्ड सें पांध पैंपिज अ जव्थर बह सॉत उर्ट प्लांट्स ब्रिसेस बित ब्रिस्ट मेड ऑफ टेटर्ड क्लोट्स और कॉटन शॉप्स टाइड टू नीम विक्स ठीक है इस तरह से आप इनको कम्प्लिट कर सकते हैं ठीक है तो हम चलते हैं नेक्स्ट कॉस्चन पर नेक्स्ट कॉस्चन क्या दिया गया है अंडरलाइन दा साइलेंट लेटर इन फॉलिविंग वर्ड एंड री राइट देम तो टॉक और नू तो साइलेंट लेटर मनलब जिनको प्रोणाउंस में नहीं बूला जा रहा है तो टी ए एल के टॉक में ना तो इसमें एल नहीं ब नियर दा फॉरेस्ट बिकॉज दियर हाउसिस है ना आर मेड अफ बुड एंड लिप्स एंड दा फॉरेस्ट इस दियर मेंस ओफ लिविंग हुड ठीक है तो इस तरह से आप इनको लिख देंगे क्योंकि वह जंगलों के पास रहना से लिए पसंद करते हैं क्योंकि उन जो तो इस तरह से इसमें लिख दिना है दा वीकली मार्केट ए वीक बिफोर होली इस सेलिबरेटेड एज भगोरिया हाट इन दिस हाट वील डांस्ट एपलाई गुलाल ओन दा फेशिस ऑफ दियर रिलेटिवस एंड फ्रेंड और फर देम श्वीट स्नेक्स आइस केंडी एट इसके कुछ नियम है तो यह जो है किस ने बोला तो यह बोला यह एक्षन है कि जब तक आप पानी ना पियें जब तक मेरे प्रिश्णों का उत्तर ना दी दे मतलब इसके कुछ नियम है ठीक है वाट वुड यू हैब वाट वुड यू हैब ड़न इफ यू और प्लेश आफ नकुल क्या करते है यह नकुल की जगह पर आप होती तो देखो इफ वी हैड वीन इन नकुल प्लेश वी वूड है ट्राइट तो आंसर दा क्वेश्ण अप दा यक्ष तो हम जो है यक्ष का प्रिश्णों के उत्तर देने के लिए कूशिस करते हैं राइट दा नेम ऑफ फाइब पांडाउस तो यूदिश्टर भीम अरजुन नकुल और सहदी वी पांच पांड़ों की नाम है अगला क्या है कि वाइड़ यक्ष एलाव यूदिश्टर टू डिरिंक वाटर फ्रम दा पूल कैसे उनने अलाव किया क्योंकि यूदिश्टर हैड़ आंसर्ड औल दा कुष्चें क्योंकि कुष्चें ओ कांसर न दी दिया था इस कंजर जो इधर क्या है आपको दिये गए हैं क्या कि कनवर्शिशन और शी के कनवर्शिशन के आदर पर आपको एक मैसेज बनाना है तो इस तरह से आप मैसेज बना देंगे date आपको वो लिखनी है जब आप लिख रहे है ये डिट नहीं लिखना है date आपको वो लिखनी है जहां पर आप जिस दिन आप लिख रहे हैं ठीके रानी message from your friend Mina is to return her book English notebook father father की दोरा यह है जो message book convert किया गया अगला question क्या है देखिए कि who was नकुल की माता का नम क्या था तो उनकी माता का नम था मादरी तो अगला क्या है make any two sentence by using the following model can का क्या बन जाएगा sentence can you give me a pen क्या आप मुझे एक pen दे सकते हैं may I come in what moral do you get from the story बर्चुस पे आपको क्या सीख मिल दी है ठीक है तो देखो the moral of this story is that we should stay patients हमें धहरे रखना चाहिए in adverse situation कोई भी बिसम परिश्थिती में it also teaches to love and care for all imperatively and follow the path of धर्म और हमें धर्म का जो है रास्ता अपना चाहिए और हमें किसी से भी पक्षपात नहीं करना चाहिए ठीक है तो चलते हैं next page पर page नमबर होगी है 77 ठीक है तो पी नमबर 77 के बाद है आपका लास्ट चैप्टर आजाद दा मार्टरिस मतलब आजाद ठीक है चंद सी का आजाद देस भाग तो करते हैं इसको rearrange the letter to make meaningful word ठीक है इधर जो बड़ दिए गए है वो rearrange करना है इधर वाली और इधर वाली तो इसका से अंसर हुजाएगा mentor ठीक है वो इसका हुजाएगा freedom ओके और अगला है which incident took place in Amritsar 1919 तो 1909 में कौन सा इघर ना हुई तो बच्चो जलिया वाला बाग हत्या कान्ड जो है 1911 को अमर्सर में घटा on which days सहीद चंद सी खराजाद memorial award presented तो देखो on बलिदान दिवस of चंद सीखर आजाद इसी दिन जो है memorial award present किया जाता है when and where was चंद सीखर born तो कहां पैदा हुई चंद सीखर तो बच्चों he was born in जहाबुआ MP on 23rd July 1906 which statement of चंद सीखर provoked the magistrate in 1922-21 कौन सी बातों से जो उत्तिजित हो गए कौन जस्साब तो उन्हें कोड़ी लगाने की बात कही तो देखे बच्चों आपको यहां से लिख देना है देखी कहां से चंद सीखर gave him his name as याजाद his father name as स्वतंत्र and his residence as a prison this is my statement provoked the magistrate तो चलते हैं next question पर और इसको करते हैं अगला question है when was चंद सीखर attracted toward the more aggressive revolutionary idea ठीक है तो after the suspension of non-corporation moment तो non-corporation moment से उनको निकाल ले जाने के बाद उनको जो है aggressive हो ठीक है अगला how did चंद सीखर keep his place to non being caught alive उनने कैसे अपनी प्रतिज्या को परकरार रखा कि वह कभी भी अंग्रीजों के हाथ में नहीं आएंगे तो देखी बच्चों इसको इस तरह से लिखेंगी वहन चंद सीखर was surrounded by the British police he fought valiantly and last sought himself he was not caught alive does he prove his name is azad ठीक है तो चलते है next page पर तो page number है वापका 80 तो लास्ट पेज है इंग्लिस का page number 80 कहा गया है चंद सीखर जो एड़ाप्टेड दा सरनेम आजाद बिच मींस तो आजाद मींस होता है free क्या होता है free अगला है मैंसन दा फैवरेट हिंदुस्तानी कपलेट ऑप चंद सीखराजाद ठीक है तो चंद सीखराजाद की जो मुष्ट उनकी फैवरेट जो लाइने थी वो क्या थे वो क्या बूला करते थे और डिस्क्राइब दा इंसिडेंट ऑफ अल्फुरेट पार्क विच टुक पिलिस ऑन फरवरी इन 27 1931 तो इन दोनों को मैं आपको बताता हूं तो दीके चलिके फैवरेट हिंदुस्तानी कपलेट थी वहां पर आप लिखेंगे इन दोनों को क्या दुस्मनों की गोलियों का हम सामना करेंगे आजाद ही रहे हैं आजाद ही रहेंगे ठीक है तो इन दोनों लाइनों को आप वहां पर नूट करेंगे तो लास्ट कॉस्ट को आप इस तरह से फिल करेंगी, दा पुलिस सराउंडेड दा पार्क, एंड ओर दू चंद सीखा राजा, तू सरेंडर, चारो तरफ से पुलिस ने गहिल लिया था, और कहा कि आप अपने आपको सरेंडर कर दीजी, आजाद फॉर्ट वेलियंटली, तू आपको यहां से लेकर और यहां तक लिखना है, ठीक है, यहां से लेकर और यहां तक, ठीक है, चार लाइन है, तो इस तरह से आपका जो कंप्लेट होता है वीडियो को लाइक को सब्काइब करें, मिलते हैं नेक्ट वीडियो में, टेक कियर,